नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel job information में आपका स्वागत है। हाईकोर्ट का आदेश आया कि झारखंड में सभी नियुक्ति पर रोक बरकरार रहेगा। फिर से सोनी कुमारी केस जो सुनवाई अभी चल रहा था, आज 17 मार्च को फिर से सुनवाई हुआ। इससे पहले 22 जनवरी को सुनवाई हुआ था और केस जो है लंबित रखा गया था उच्च न्यायालय के आदेश तक। तो आज जो फिर से है सुनवाई आया और सुप्रीम कोर्ट के आदेश तक फिर से लंबित रखा गया है इस केस को। तो पूरा न्यूज़ आज क्या है उसी न्यूज़ को हम लोग देखते हैं पूरा डिटेल में। हम वीडियो में आप लोग बने रहें। ठीक है, झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य में नियोजन नीति के तहत होने वाले सभी नियुक्ति पर रोक बरकरार रखा है। अदालत ने कहा है इस तरह का मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद ही इस मामले में हाईकोर्ट अपना फैसला सुनाएगा। पूर्व में अदालत ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। दरअसल राज्य सरकार ने तेरह अधिसूचित जिलों की तृतीय एवं चतुर्थ वर्ग के सभी पद स्थानीय लोगों के लिए आरक्षित किया है। झारखंड हाईकोर्ट मंगलवार को नियोजन नीति को चुनौती देने वाली याचिका पर अपना फैसला सुना दिया है। सभी पक्षों को बहस सुनाने के बाद बड़ी बेंच ने 22 जनवरी 2020 को अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। यानी सरकार के हाथ में फैसला था, लेकिन फिर से जो है फैसला जो है लंबित रखा गया है, जिस पर आदेश देते हुए उच्च न्यायालय ने नियुक्ति पर रोक बरकरार रखा है। उच्च न्यायालय ने जिस पर आदेश देते हुए उच्च न्यायालय ने नियुक्ति पर रोक बरकरार रखा है। राज्य सरकार ने नियोजन नीति के तहत तेरह अनुसूची जिलों के तृतीय एवं चतुर्थ वर्ग पद स्थानीय लोगों को लिए आरक्षित कर दिया है। इसी को चुनौती देते हुए प्रार्थी सोनी कुमारी ने अदालत में याचिका दाखिला की दाखिल की है। पूर्व में सुनवाई के दौरान खंडपीठ ने एक जिले में सभी पद आरक्षित करने को असंवैधानिक मानते हुए इसे बड़ी बेंच में भेज दिया था और तब से बड़ी बेंच इसकी सुनवाई कर रही थी। तो दोस्तों ये पूरा न्यूज़ था सोनी कुमारी केस का, आज का ये न्यूज़ था। और अगला सुनवाई अभी तक डेट नहीं आया है, कुछ ऐसे बोला नहीं है, अगला सुनवाई जारी है अभी तक। तो हम लोग देखते हैं, वीडियो में आप लोग बने रहें, हमारे चैनल से जुड़े रहें, आपको पूरा न्यूज़ मिलेगा इसका। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। धन्यवाद।